प्रभास की फिल्म साहो जब से रिलीज हुई है तब ही से बॉक्स ओफिस पर धूम मचा रही है फिल्म ने तीसरे दिन हिंदी वर्जन के जरीए बॉक्स ओफिस पर 29 करोड 48 लाग रुपे की कमाई की इसी के साथ साहो ने हिंदी वर्जन के जरीए अपने वीकेंड पर 70 करोड 8 लाग रुपे का कारुबार किया है इतना ही नहीं प्रभास कि इस फिल्म ने एक बड़ा रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया है दरसल पहले संडे को सबसे ज़ादा कमाई करने के मामले में साहो ने इस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म में भारत कबीर सिंग और मिशन मंगल को पचाड़ दिया है जहां एक तरफ शाहिद कपूर की फिल्म कबीर सिंग ने अपने पहले संडे में 27 करोड 91 लाइक कमाई की थी वही सलमान की भारत ने अपने पहले संडे पर 27 करोड 90 लाग रुपए का कारूबार किया था इसके लावा अक्षे की फिल्म विशन मंगल ने संडे को 27 करोड 54 लाग रुपए का बिसनस किया था इसे साफ से देखा जाए तो साहो ने संडे को 29 करोड 48 लाग की कमाई कर सलमान, अक्षय और शाहिद को मात दे डाली है कहरा गलत नहीं होगा कि साहो ने आते ही बॉलेवुड के बड़े-बड़े स्टार्स की बॉक्स आपस पर बैंड बजा दी है लगता है दर्शकों पर साहो का जादू सर चड़ कर बोल रहा है क्योंकि फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से बेहदी बेकार रिव्यूज मिले हैं लेकिन उसके बावजूद भी फिल्म जिस तरह से कमाई कर रही है उसे देखकर तो ऐसा ही लगता है कि बॉलेवुड में प्रभास का तगड़ा स्टार्डम है बता दे कि फिल्म में प्रभास के साथ शदा कपूर, चंकी पांडे, नील नतिन मुकेश और जैकी शॉप भी इंपोर्टेंट रोल में नज़र आए हैं भली ही फिल्म की कहानी में दम ना हो लेकिन साहो के जबदस्त आक्शन की जम कर तारीफ हो रही है 350 करोड के बजट पर बनी इस फिल्म के VFX पर मेकर्ज ने जम कर पैसा बहाया है साथ ही बताया जा रहा है कि इस फिल्म को भारत में 10,000 फ्रीज पर रिलीस किया गया है वेल देखने वाली बात तो अब यह होगी कि प्रभास की साहो आने वाले दिनों में और कौन से बड़े रिकॉर्ड अपने नाम करती है वैसे अगर आपने अभी तक यह फिल्म नहीं देखी है तो अभी जाकर देखे और हमें कमेंच करके जरूर बताएं कि आपको यह फिल्म कैसी लगी झाले लाज से लाज कमें आपको की सामच कीी है फटाब मढा सभी कि लची माजी बताब में घर का настоящी म кил mandate, और देखे और तक यह नहीं गे घरी है झाले अजक है लेंग से घंजक बोक श्तर फेरे वह देने बगल टोंक कर दो चो चल्वाज किरे आद़। झाल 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 झाल